आज के एपिसोड में मैं आपको बताऊंगा कि सात दिन में पिंपल मार्क्स से छुटकारा कैसे मिल सकता है। पिंपल मार्क्स पूरी तरह मिटाने के लिए आयुर्वेद के घरेलू नुस्खों की बात करें तो एक नुस्खा है नींबू से तैयार होने वाला नुस्खा। दोस्तों, नींबू में मौजूद विटामिन सी एक बहुत बढ़िया स्किन लाइटनिंग एजेंट है, इसलिए ये ना सिर्फ पिंपल मार्क्स को पूरी तरह खत्म करने में बहुत हेल्पफुल होता है, बल्कि चेहरे के सभी तरह के दाग धब्बों और फ्रेकलेस वगैरह को भी पूरी तरह खत्म कर देता है। आइए देखते हैं कि पिंपल मार्क्स को पूरी तरह मिटाने के लिए नींबू का यूज कैसे करना चाहिए। आपको इसके लिए एक लेमन मास्क बनाना होगा, जिसके लिए आपको चार चीजों की जरूरत होगी। ये चार चीजें हैं नींबू, शहद, बादाम का तेल और दूध। बादाम का तेल हो सकता है आपको बाजार से लेना पड़े, क्योंकि बादाम का हेयर ऑयल नहीं काम में लेना है, बल्कि प्योर बादाम का तेल काम में लेना है, जिनमें और दूसरी चीजें मिलाई हुई नहीं होती। बेस्ट ये है कि आप पतंजलि का बादाम रोगन के नाम से मिलने वाला तेल ले लें। अब आपको क्या करना है, एक चम्मच नींबू का रस, एक चम्मच शहद, एक चम्मच बादाम का तेल और दो चम्मच दूध लेना है और इनको एक प्याले में अच्छी तरह मिला लेना है। ये लेमन पैक आपको अपने चेहरे पर मौजूद सभी पिंपल्स मार्क्स पर एक लोशन की तरह अप्लाई करना है। अप्लाई करने के बाद आधा घंटे के लिए इसे लगे रहने देना है और फिर सादा पानी से धो लेना है। ऐसा आपको डेली शाम को या रात को एक बार करना चाहिए। शाम को इसलिए कि इसे यूज करने के बाद कम से कम दो घंटे तक धूप में नहीं जाना चाहिए, इसलिए जब आप इसे शाम को या रात को यूज करेंगे तो आपको ईजी रहेगा। दिन में यूज करने पर आपके लिए दो घंटे तक बाहर नहीं निकल पाने की पाबंदी हो जाएगी, जो कई बार पॉसिबल नहीं होता। इसे डेली फ्रेश बनाकर काम में लेना चाहिए, क्योंकि कुछ देर में दूध के कारण ये खराब हो जाता है। इससे सिर्फ एक हफ्ते में ही पिंपल मार्क्स बहुत हल्के हो जाते हैं। अगर पिंपल मार्क्स बहुत डार्क और डीप नहीं है तो अक्सर एक हफ्ते में पिंपल मार्क्स खत्म ही हो जाते हैं। लेकिन अगर आपके पिंपल मार्क्स बहुत डार्क कलर के हों और काफ़ी डीप हों तो जब आप देखें कि एक हफ्ते में आपको इस लेमन मास्क से काफ़ी फर्क पड़ा है तो आप इसे आगे भी तब तक कंटिन्यू कर सकते हैं जब तक कि आपके पिंपल मार्क्स पूरी तरह खत्म होकर आपको बेशकीमती ब्यूटी आपको फिर से ना मिल जाए। अब बात करते हैं कुछ सावधानियों और परहेज की, जिससे बार-बार पिंपल्स भी नहीं आए और पिंपल्स के निशान भी ना हो और यहाँ बताए गए इलाज का रिजल्ट भी जल्दी और इफेक्टिव मिले। जिनको बार-बार पिंपल्स होते हैं वो ये ध्यान रखें कि ज़्यादा ऑयली फूड नहीं खाएं। ऑयली फूड पिंपल्स होने का एक बहुत बड़ा रीज़न होता है। ऑयली फूड कम खाने से पिंपल्स कम आएंगे, पिंपल्स कम आएंगे तो निशान भी नहीं होंगे। पिंपल्स होने पर एक खास बात ये ध्यान रखें कि कभी भी अपने पिंपल्स को छेड़े नहीं, दिन भर बार-बार उनको खरोचे नहीं, उनको दबाए नहीं और फोड़े नहीं। ऐसा करने से स्किन पर एक बहुत मामूली सा घाव बन जाता है। जब वो घाव बढ़ता है तो वो अपने पीछे निशान छोड़ जाता है। यही हमें पिंपल्स के निशान के रूप में दिखाई देता है। इसलिए अगर आपकी स्किन ऑयली है तो डेली दिन में दो बार अपने चेहरे को साफ करना चाहिए। इससे पिंपल्स कम होते हैं। जब पिंपल्स कम होंगे तो निशान भी कम होंगे। पिंपल्स होने पर या फिर पिंपल्स ठीक होकर उनके निशान रह जाने पर बहुत तेज तीखी धूप में डायरेक्ट नहीं निकलना चाहिए। खुली तीखी धूप पिगमेंटेशन का एक मेन कारण होती है, इसलिए वो आपके पिंपल्स के निशान डार्क और डीप कर देती है। निशान जितने डार्क और डीप हो जाएंगे उनको मिटाना उतना ही मुश्किल होगा। तो दोस्तों, इस तरह से आप अपने पिंपल से पूरी तरह से छुटकारा पा सकते हैं।
तो दोस्तों, ये थी आज की जानकारी। ऐसे ही और हेल्थ के वीडियोस देखते रहने के लिए आज ही हमारा चैनल सब्सक्राइब करें।